नमस्कार, न्यूज बाइस्कोप देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अमित झा। सीजीएल का मामला अभी भी तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है। अब कोर्ट के पास बात गई है। कोर्ट ने आयोग से यानी कि जेएसएससी आयोग से और सरकार से जवाब मांगा है। यही तमाम बातों को लेकर हमारे साथ शिक्षक प्रकाश पोद्दार हैं। प्रकाश जी, क्या कुछ अपडेट है अब?
आज हम लोग की सुनवाई थी जो हम लोगों ने पीआईएल किया है, जो कि दुर्गा पूजा से पहले ही पीआईएल फाइल हो गया था, कोर्ट एडमिटेड हो गया था केस हम लोग का। आज उसका ऑर्डर था और आज सुनवाई थी, पहली सुनवाई। और आज की सुनवाई में हमारे सारी बातों को बहस के जरिए हमारे जो एडवोकेट हैं उन्होंने मुख्य न्यायाधीश के समक्ष रखा। चूंकि पीआईएल है तो मुख्य न्यायाधीश इस मामले को देख रहे हैं। एक एक मुद्दे को, जो paper leck के एविडेंस हैं, जो एफआईआर हमारे द्वारा किया गया है, राजेश प्रसाद के द्वारा जो एफआईआर किया गया है उसका ये लोग रिसीविंग तक नहीं दिए हैं। ये सारी बातों को माननीय जो मुख्य न्यायाधीश है उनको रखा गया और बहुत ध्यान से उन्होंने सुना। उसके बाद जब सरकार की तरफ से जो वकील गए थे उनको जब जवाब पूछा गया तो उनके पास कोई भी ऐसा जवाब नहीं था जिससे जज संतुष्ट हो। वो सिर्फ और सिर्फ एक ही बात बोल पाए कि ये जो पूरा घटनाक्रम है ये कुछ कोचिंग संस्थानों द्वारा जो है ये स्क्रिप्टेड है, ये एक फेक न्यूज फैलाया गया है, ऐसा उनके द्वारा जवाब दिया गया। लेकिन माननीय जो मुख्य न्यायाधीश है उन्होंने कहा ये तो जांच का विषय है, ये आपके कहने से नहीं होता है। उन्होंने कहा कि आप पर जो भी आरोप लगाए गए हैं, जो भी एलिगेशन आप पर लगाए गए हैं, उसको लेकर के नोटिस दिया गया है और अगला डेट तीन दिसंबर को है। तीन दिसंबर को हर एक प्रश्न का जवाब जेएसएससी को देना है। यही बातचीत आज हुई कोर्ट में पूरा। और निश्चित तौर पर हमारे केस को एक मजबूती मिली है। केस हमारा जो है वो उच्च न्यायालय में स्टैब्लिश हुआ है और आने वाले समय में इसका एक पॉजिटिव इंपैक्ट देखने को मिलेगा। साथ ही साथ मुख्य न्यायाधीश ने यह भी कहा, कहा कि जब तक इसकी पूरी प्रक्रिया, जैसे नोटिस का जवाब देने के लिए कहा गया है, तब तक आप अपॉइंटमेंट प्रोसेस नहीं कर सकते हैं, आप अपॉइंटमेंट नहीं कर सकते हैं, यह भी कहा गया है। तो इससे यही निकाला जा सकता है निष्कर्ष कि अपॉइंटमेंट नहीं कर सकते तो रिजल्ट देके क्या करेंगे। अगर वो लोग रिजल्ट देने की गलती भी अगर अभी भी करते हैं तो निश्चित तौर पर केस हमारे साइड से स्ट्रांग होगा, क्योंकि उन्होंने अपॉइंटमेंट पर रोक लगाया है, दिसंबर तक अपॉइंटमेंट पर रोक लगाया है, तीन दिसंबर तक। तो अगर इस बीच में अगर वो लोग गलती से रिजल्ट भी जारी करते हैं तो निश्चित तौर पर इसका परिणाम जेएसएससी को और सरकार को भुगतना पड़ेगा।
तो मैं छात्रों से ही कहूँगा कि आप लोग धैर्य बना के रखें। कानूनी लड़ाई है, न्यायपालिका की लड़ाई थोड़ी धैर्य से लड़ी जाती है और निश्चित तौर पर हम लोगों को न्याय मिलने वाला है। आने वाले समय में ये परीक्षा रद्द भी होगी और जो लोग भी इसमें इन्वॉल्व होंगे उन सभी को सजा भी मिलेगी, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। उसके अलावा बस यही कहूंगा कि आप लोग एकजुटता बना के रखें और साथ दें। जिस तरह से अब तक साथ दे रहे हैं उसी तरह साथ दें। बहुत सारे हमारे ऊपर, हमारी टीम के ऊपर, जो भी इस पूरे चीजों को लीड कर रहे हैं उनके ऊपर बहुत तरह के आरोप, बेबुनियाद आरोप लगाए जा रहे हैं। मगर मैं कहना चाहूंगा कि जब कोई लड़ाई बड़ी होती है तो इस तरह की आरोप भी झेलना पड़ता है। उसके लिए हम लोग तैयार हैं। सारे तरह के आरोप हम लोग सुन रहे हैं, बट हम लोग सत्य के रास्ते पे चल रहे हैं, हम लोग न्याय दिलाने के रास्ते पे चल रहे हैं। तो हम लोग को किसी भी आरोप से कोई दिक्कत नहीं है। आपको जितना भी आरोप लगाना है, जितना भी आ, हम लोग के खिलाफ माहौल बनाना है, लोगों को बरगलाना है, आप बरगलाने का प्रयास करें, मगर जो जेन्युइन छात्र है वो हम लोगों को जानते हैं और वो हम लोगों के साथ हैं और इस पूरी लड़ाई को हम लोग जीत कर रहेंगे।
Prakash जी, अब कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि छात्रों को एक उम्मीद है, वह अभी जगह है कि अब जो एग्जाम उन्होंने दिया था और बाद में paper leck की आप लोगों ने बातें कही, आप लोगों ने एविडेंस भी जेएसएससी कार्यालय में सौंपा, अधिकारियों से भी मुलाकात की, उसके बाद कोर्ट भी गए, तो अब कहीं ना कहीं एक उम्मीद जरूर जगह है उन लोगों के लिए जिन्होंने एग्जाम दिया था और उन्हें लगा है कि paper leck हो गया है।
बिल्कुल उम्मीद जगह है और कुछ लोग बहुत तरह की अफवाहें फैला रहे थे। सबसे पहली बात कि आज हमारे केस को मुख्य न्यायाधीश ने बहुत ध्यान से सुना। एक एक बिंदु रखा गया कि ये लोग एफआईआर तक रिसीव करने के लिए तैयार नहीं है, जो ऑनलाइन एफआईआर किया गया है। ये लोग के समक्ष आंदोलन किया गया, एविडेंस दिया गया, मगर किसी चीज को ये लोग स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है। तो एक उम्मीद आज चूंकि हम लोगों का केस स्टैब्लिश हो गया है, हम लोगों का केस एक्सेप्ट कर लिया गया है। अगर हमारे केस में दम नहीं होता, अगर अगर हमारे एविडेंस में दम नहीं होता तो केस डिसमिस हो जाता, सिंपल सी बात है।
आपने कहा कि एफआईआर किया गया, लेकिन एफआईआर की कॉपी हम लोगों को नहीं मिली है, ताकि इसमें रुकावट कहाँ से आ गई?
एक्चुअली आजकल एक नियम है, 2023 से नियम लागू हुआ है कि अगर आप थाना नहीं जाते हैं तो आप ऑनलाइन भी एफआईआर कर सकते हैं। तो हम लोगों ने जिस समय एग्जाम हुआ था उसके कुछ ही दिन बाद हम लोगों ने ऑनलाइन एफआईआर किया था। राजेश प्रसाद के नाम से एफआईआर है।
और उसके बाद नियम ये होता है कि ऑनलाइन एफआईआर जो किया जाता है उसके बाद थाने से जाके एक रिसीविंग कॉपी लेनी होती है। चूंकि ये केस जो सरकार के अगेंस्ट था तो कोई भी थाना वाले जो सब इंस्पेक्टर है इसका रिसीविंग देने से डरते हैं, वो टाल मटोल कर रहे थे, जो कि कानून का उल्लंघन भी है। इस बात को भी मेंशन किया गया हमारे केस में और जज साहब ने इसको सुना भी और काफी गंभीरता से इस बात को लिया है। तो एफआईआर मतलब इन लोगों को इतना डर है कि लोग एफआईआर भी अपने अगेंस्ट रिसीव करने के लिए तैयार नहीं। अगर आप सही हैं, आप में कोई दाग नहीं है तो आप एफआईआर एक्सेप्ट कीजिए, जो आने वाले समय में जो होगा वो सही का सही, गलत का गलत हो जाएगा। तो एफआईआर इन लोग एक्सेप्ट नहीं किए, वो भी हमारे केस को और ज्यादा मजबूत बनाता है।
अच्छा, तो प्रकाश जी कह सकते हैं कि अब छात्रों को जो डिमांड कर रहे थे कि हाँ पेपर जो लीक हुआ है और उसके बाद पेपर कैंसिल होना चाहिए, तब उन लोगों के लिए एक बड़ी खबर है।
बिल्कुल निश्चिंत रहें, जो अच्छे स्टूडेंट हैं, जो पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं, वो निश्चिंत रहें, इसमें आपको न्याय मिलेगा, परीक्षा रद्द होगी। और कई सारे ऐसे लोग हैं जो हम लोगों के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा चला रहे हैं। मैं वैसे लोगों से सीधा कहना चाहता हूं कि आप लोग जिस तरह से शिक्षकों के खिलाफ लोगों को बरगलाने का प्रयास कर रहे हैं, हम लोगों की लड़ाई न्याय की है और जब हम लोगों की जीत होगी उसके बाद सब कुछ साफ हो जाएगा। उसके बाद जो लोग भी आज विरोध कर रहे हैं, जो लोग भी आज हम लोग के अगेंस्ट में प्रोपेगेंडा चला रहे हैं, उनके पास कोई जवाब नहीं होगा, उनको भी एक दिन एक्सेप्ट करना पड़ेगा।
चुनाव आयोग के पास भी बीजेपी ने पत्र लिखा था और कहा था कि जो एग्जाम का रिजल्ट आने वाला है उस पर रोक लगाया जाए।
बिल्कुल, देखिए हम लोग कोई रास्ता हम लोग छोड़े नहीं है, हर रास्ते का प्रयोग किए हैं। हम लोगों ने मीडिया के जरिए, हम लोगों ने राज्यपाल के जरिए, हम लोगों ने विपक्षी पार्टी के जरिए। मैं पूछना चाहूंगा कि अगर सरकार का पक्ष हमारी बात को नहीं सुन रहा है लगातार, हमारी बात को गंभीरता से नहीं ले रहा है कि paper leck हुआ है, तो हमारे पास ऑप्शन क्या है? हमारे पास ऑप्शन है न्यायालय जाने का, हमारे पास ऑप्शन है विपक्षी पार्टी के पास जाने का। जब बीजेपी की सरकार थी तब तो हम लोग हेमंत सोरेन के पास जाते थे ना, जब उस समय जब वो विपक्ष में थे तो हम लोग उस, उनके पास भी जाते थे, उनके साथ भी खड़ा होते थे। आज हम लोग विपक्ष में जो पार्टी है उनके पास जा रहे हैं। तो ये लोग एक माहौल बनाने का प्रयास कर रहे हैं और सिर्फ और सिर्फ अपने आईटी सेल के जरिए हम लोगों के खिलाफ ये पैदा करना चाहते हैं कि ये लोग बीजेपी के एजेंट हैं और मामले को डाइवर्ट करना चाहते हैं, paper leck से लोगों का ध्यान भटकाना चाहते हैं, जबकि paper leck हुआ है, इसका प्रमाण है और आने वाले समय में सब कुछ साफ हो जाएगा। तो सिर्फ छात्रों को भटकाने के लिए ये लोग पूरा आईटी सेल लगा दिए हैं, 500-600 लोगों को उसी काम में लगा दिए कि जितना गालियां दे सकते हो इन लोगों को गाली दो।
ये हमारे साथ प्रकाश पोद्दार थे जो कि शिक्षक हैं और JSSC CGL paper leak को ये लोगों ने प्रमुखता से आवाज़ें उठाई कि paper leck हुआ है। कई अभ्यर्थियों को एकत्रित करके उनके साथ लड़ाई में भी शामिल रहे, प्रोटेस्ट जो किया अभ्यर्थियों ने paper leck के खिलाफ, उसके लिए भी खड़े रहे और साफ तौर पे इन्होंने जब paper leck का एविडेंस लेकर के जेएसएससी कार्यालय पहुँचे थे, उसके बाद कोर्ट में भी गए, कोर्ट में एफआईआर पीआईएल दर्ज किया। उसके बाद साफ तौर पे कोर्ट ने अब आयोग और सरकार से जवाब मांगे। हमारे साथ जिन्होंने एफआईआर दर्ज किया था राजेश प्रसाद हैं। राजेश जी, आपने एफआईआर दर्ज किया, उसकी रिसीविंग नहीं मिली आप लोगों को?
जी बिल्कुल, एफआईआर हम लोग ऑनलाइन दर्ज किए थे और ऑनलाइन दर्ज करने के बाद सदर थाना ranchi में हम लोग रिसीविंग लेने के लिए जब गए तो वहाँ पर जो सब इंस्पेक्टर थे, एसआई थे, उन्होंने साफ मना कर दिया कि ये आ, हम नहीं दे सकते हैं, ऊपर से ऐसा अलाउ नहीं है कि हम आपको दें। तो हम लोगों को नहीं दिया गया। तो वो चीज़ हम लोग जज के सामने भी बताए, माननीय जो हमारे एडवोकेट थे उनके माध्यम से बताया गया चीफ जस्टिस ऑफ Jharkhand को कि जो भी हम लोग एविडेंस था उसी एविडेंस के आधार पर हम लोग केस किए हैं और केस के संबंधित जो रिसीविंग मांगने गए थे वो नहीं दिया गया। ये माननीय जज को भी हम लोगों ने वकील के माध्यम से बता दिए हैं।
तो आगे का क्या प्रोसेस क्या है?
आगे निश्चित तौर पर देखिए, पीआईएल जब सुनवाई हो रही थी उस दौरान मैं भी वहाँ पे था, तो उससे पहले कई पीआईएल जज साहब देखे लेकिन उनको उतना सीरियस नहीं लिए थे, लेकिन जब हम लोग का पीआईएल आया तो बहुत सीरियस उन्होंने लिया और बहुत पॉजिटिव वे में उन्होंने कहा कि ये मामला बहुत आ, ये है, संगीन है और इसके विषय में जांच का भी विषय बनता है। हालांकि उन्होंने जांच का निर्देश नहीं दिया है, लेकिन उन्होंने स्पष्ट तौर से सरकार से जवाब मांगा है। हालांकि जो सरकार के वहाँ पर जो एडवोकेट जनरल थे उन्होंने ये कहा कि ये पूरा जो इन्होंने एविडेंस दिया वो फेक है, लेकिन आप लोग भी जानते हैं और पूरा हर कोई जान रहा है इस विषय में यदि फेक रहता तो हम लोग थाना हो गया, एफआईआर हो गया, विपक्षी पार्टियों के पास जो हम लोग निरंतर जो ये परेशान हो रहे हैं ये चीज़ हम लोग नहीं करते। लेकिन ये सरकार शायद उस विषय को गंभीरता को नहीं ले रही है। स्टूडेंट की जो इस दिन ब दिन उनका जो मेहनत खराब हो रहा है, जवानी खराब हो रही है, उस गंभीरता को नहीं ले पा रही है और सिर्फ और सिर्फ शिक्षकों को दोष दिया जा रहा है कि शिक्षक जो हैं कोई पार्टी से हैं, फलना ढकना से, गैंग से हैं। तो आप ही बताइए, यदि छात्र के हित में लड़ाई लड़ना, छात्र की आवाज़ को बुलंद करना, छात्र के साथ यदि कोई धोखा हो रहा है उसके खिलाफ लड़ाई लड़ना, paper leck के खिलाफ लड़ाई लड़ना, भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ना, लड़ाई लड़ना, क्या ये छात्र गैंग का काम होता है? और यदि इस टाइप से यदि करना छात्र गैंग आपके नज़र में हम हैं तो निश्चित तौर पर हम छात्र गैंग हैं।
राजेश प्रसाद प्रकाश जी कुछ कह रहे थे आप।
मैं स्टूडेंट को खासकर ये कहना चाहूँगा, बहुत सारे लोग ये इस बात को लेकर परेशान हैं कि अगर बीच में रिजल्ट जारी हो जाता है तो क्या होता है, और उनका इस बारे में इसलिए कहना है क्योंकि रिजल्ट जारी हो जाने के बाद क्या होता है कि नेचुरल जस्टिस के तहत उन रिजल्ट होने के बाद बहुत कम चांसेस होता है कि परीक्षा को रद्द की जाए। लेकिन वैसा उन मामलों में होता है जहां पर केस बाद में किया जाता है, रिजल्ट के बाद केस किया जाता है। हमारा केस एग्जाम के जस्ट बाद किया गया है, हमारा केस पहले से एस्टेब्लिश है, रिजल्ट अभी आया नहीं है। अभी जेएसएससी को अपॉइंटमेंट पे रोक लगाया गया है और नोटिस भी किया गया है, जवाब देने के लिए कहा गया है। अगर इस बीच में अगर वो लोग रिजल्ट निकालते हैं तो मैं आप सभी को दावे के साथ कह सकता हूं कि हमारा जिस दिन प्रूफ होगा कि हमारा जो आरोप है वो सही है, उस दिन रिजल्ट निकलने के बावजूद भी परीक्षा रद्द होगी। ये मैं हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कह सकता हूं। नेचुरल जस्टिस का सिद्धांत वहीं पे काम करता है जहां पर पहले से मामले नहीं चल रहे हों, रिजल्ट निकलने के बाद केस हुआ हो। तो वैसे में रिजल्ट निकल जाता है तो बच्चों के साथ किया जाता है कि बच्चों का रिजल्ट हो गया, उसको नौकरी से निकाला नहीं जा सकता है। लेकिन यहां पर नेचुरल जस्टिस काम नहीं करेगा क्योंकि पहले से ही नोटिस दी जा चुकी है, पहले से ही केस हो चुका है, पहले से ही मामला संगीन है।
तो आपने सुना कि तमाम बातों को उन्होंने प्रमुखता से बताया, अच्छे से जवाब भी दिया और साफ तौर पे कहना है कि जेएसएससी आयोग को और सरकार को अब कोर्ट से जवाब का जो है बात वो कहा गया, यानी कि जवाब देने की बात कही गई है। अब देखना दिलचस्प होगा कि तमाम जो छात्र हैं जो सीजीएल का एग्जाम दिए थे और पेपर, paper leck का जो आरोप लगा रहे थे, अब उनके लिए क्या कुछ हो पाता है। फिलहाल मुझे और हमारे सहयोगी राजबलम को दी इजाजत। देखते News 22Scope। धन्यवाद।